हम डिसक्रस करने वाले हैं वो φोटोशॉप का जो डूल बार है उसको हम कैटेगराइज करते हैं यह ढिफरेंट ग्रॉप उफ टूल्स है उनको हम टॉफ वाले चार टूल्स है ना इसके तुरूब कर सकते हो इसके प्रूब आप अपपनी जो सेलेक्षेंशन बना सकते हो इसके तुरू आप डिफ्रेंट जो आपके पास इमिजिस हैं उसको अगर आपने प्लेस्मेंट करनी है और यॉर कैनवस साइस करना है को जब कभी आप प्टोशों vójारे और इसकी प्लेकर अप आप बजायों कुछी जब कभी आप फोटोशॉम में जाते हो इन टूल्स को मैं आप यहां दिखावी देता हूं आप ने अपने कोई टूल के साथ connect करना है और एक simple सा canvas का size पहले set करना सिखा दो और यह canvas का size है जो के मैं by default जो आम तर पर हम cover pages बनाते हैं यहां आप कोई title page बनाते हैं तो उसका size letter यहां हम ली यहां पर एफो रखते हैं दोनों में से जो आप जैसे आपने size finalize कर दिया क्लाइंट के साथ which इसकी 8.5 होती है 11 is the height होती है 300 resolution होती है पर inch होती है print material के लिए 300 रखनी पड़ती है और आपका material जो है वो screen हो तो यह 75 रखनी पड़ती है यह आपने आज के date के बाद इसको याद रखना है 72 अगर आपने screen के लिए भी ready कर रहे हो कोई thumbnail बना रहे हो तो 72 रख लो कोई card बना रहे हो printing के लिए बना रहे हो इसको 300 कर तो very simple 300 या 72 दो के साथ आपने इसके बीच की बात नहीं करनी है 72 रखो या 300 रखो यह होगी बात अगला सब्सक्राइब के लिए कुछ बना रहे हो और जी भी रख लो अगर प्रिंट के लिए कुछ बना रहे हो CMY के रखो फिर canvas का लिखा हो ना background content content जिसके उपर रखना है वह आपकी dimension जो उपर बताएगे 8.5 by 11 उसका शो है वह आप को फार रखना है वैसे वाइड वाइड होता है अगर आप इसको other than white करना चाहो कर सकते हैं ब्लैक करना हो लिए पैग्रांड कोई और कर ना कोय और कर सकते हूं कोई बैगरांड कर सकते हो यहां से दिया जा सकता है और एगर तो आपको नजल आ अब ही मैंने करना चाहरा है मैं से कर रहा है रखता हूं प्रिए पे क्लिक करते हैं यह एक आपको पस कैनवस अवेलेबल हो गया और इसकी विड्ट और हाइट कितनी है जिना आपकी ऊपर रूलर दिख रहा होगा रूलर आपको ना देख रहा हो तो व्यूमें जाके रूलर आप यहां से ऑन अफ कर लेना इसकी चौट कट की है रूलर को जरूर रखना क्योंकि आपको काम आएगा आपने को डिविजिंज करनी है इसकी तो आपको रूलर चाहिए होगा और रूलर से आपको अपने डिफरेंट शेप्स को पुट करने में असानी होगी गाइडलाइ और यह आपको स्केल जो है उपर जिस यूनिट में दिख रहा है इसको आप चेंज करना चाहो राइट क्लिक करके यहां पे इसका यूनिटर चुक्कि आपने इंचिस में काम कर रहे हो तो इंचिस करता हूँ और याद होगा मैंने अभी थोड़ी दिर पहले 8.5 दिया था यह देखो एट यह आ गया और यह पॉइंट फाइब नाइन यह पॉइंट फाइज कैन्वस का साइज और हाइड कितनी है यह जीरो है उपर यह वान तो त्री पोर फाइड सिक्स सेवन एट नाइन टैन और य इस वक्त इट पॉइंट फाइब इस वक्त एट फाइब लेवन है लेकिन अगर आपको क्या यह जी हो जाएगा बिल्कुल सकते हैं इसको आप चीज भी कर सकते हैं आप इसका साइज अपनी जूरूरत के मताबिक चीज भी कर सकते हो को आप। इसको चेंज करने के लिए कंव सक पताया देखना हो या चेंज करना हो आप यह कर सकते हो इसके लिज़ को 11 यही है न क्या बढ़ा करना है इसको विट को एट पॉंट फाइब नाइन करतों कोई मसला नहीं यह लोग क्या आपके कैन्वस का साइज अब नाइन नहीं हो गया यूपर रूलर में देख रहे आपको यह नहीं हो गया कैन्वस का साइज इसको और बढ़ा करना है कर सकते हो इमेज में जाओ केन्वस साइज दектив कर सकते हो जब आप नहीं डाकुमिन्ट क्रीएट करते हो इस वकर कि साइट कर लो अगर आपको बाद में भी चेंजिस करनी रिक्वाइड हो कैन्वस साइज यहां से मालूब करके आप चेंज भी कर सकते हैं नाइन कहीं कम हो जाएगा अगर यह बढ़ सकता है क्या कम हो जाएगा विड्द मुझे साथ करने कि दिन्यू कैनवस साइज समा क्लिपिंग विल अकर ऑखे क्या साइज का जो कि साड़े अट सैट किया गया था फिर नौ किया गया फिर उसको साथ कर दिए इसका मतलब है कैनवस साइज जिसके उपर आपने सारी चीज़ें बनानी है ना कॉंटेंट अपना रखना है उसका सा साइट करने में कोई इशू हो गया है तो मसला गोई नहीं कुछ इसके उपर अगर रखा भी हुआ है मिसाल क्यों तोर पे कल मैंने आपको इस शेप बताई कि शेप रखी मैंने एक शेप रखती मुझे कहा गया कि कैनवस का साइज थोड़ा सा कर मुझे और मिल जाता मैं इ कर देता हूं तो बात यह है कि कैनवस साइज आपने टेंशन नहीं लेनी कि यह साइज जो हमने स्टार्ट में सैट गिया है यह लाइफ टाइम के लिए यह होगा नो चेज कर लो कार लो ज्यादा कर लो अब तो देखो मेरी बात सुनों जब आप डॉक्मेंट करते हैं उसको बता दो क्या साइज रखने है यह रखने यह बड़ा करना है इसके साथ चलना है यह बड़ा करना है यहां अगर कोई एमर्जनसि होती है क्लाइन की रिक्वार्मिंट चींच होती है तो कैनवस के जास Family और है यह ईक को देख रही है यहाँ पे इसकी आपका बेयर है और लेर के ओपर आप अगर इसको यहाँ पे जो कि इसका कलर डीड कर इसका हूं होता है जैसा क्लोर को मैं डबल कॉलमम में दिखा रहा था ये वह आट बार के मैंने नाम भी कुछ बोले इसको कि इसको इसको क्या बोलते हैं इसको क्या बोलते हैं कि यह नायगे बताता हूं यह मूफ डूल से आपके पास जो भी करणट element है उसको screen के ओपर canvas के ओपर move करने के लिए यूज़ करने के लिए यह रेक्टेंगल है ना इस टूल को क्लिक करना पड़ेगा इस से मूँव होता है अब कुछ और किया होगा आप गयाते हो सर्ग मैंने तो यह कर लिया अब मैं मूव करता हूँ यह क्लिक करता हूँ आपके तो मूव नो यह क्लिक करता हूँ आपके तो मूव नो यू हैट टू यूज़ इस टूल को क्लिक नहीं करोगे आप अपने selected item को screen के ओपर canvas के ओपर नहीं कर सकते इसी रही इसका नाम किया है मूव जो कुछ भी है यह आपका जब तक इस टूल को नहीं क्लिक करोगे बाद बाद सब्सक्राइब करता हूँ कि एक और करता हूं यह क्रियेट किया आप देख रहे हैं आपके document दो बन गए एक यह है जिसमें कुछ भी नहीं है एक यह है जिसमें कर rectangle आपने थोड़ी देर पहले बनाया दो टॉक्मेंट से यह लगा है यह लगा अब आपको आपको हो कि यह वाला square जो है मैं मूव करके इदर लेके जाना चाहिए हूँ यह देखो क्या वो मूव हो कि इदर आ गया आया के नहीं आया अभी सामने आपके लिए गया इदर तो है एक कॉपी दर भी आ गए इस डॉकमेंट में भी आ गए दुबारा से देखो जब कभी आप कोई डॉकमेंट एक से ज़्यादा होते हैं तो आपको कुछ शेप को एक डॉकमेंट से दूसरे में लेकी जाना पड़ जाता है अब यह एक और चीज़ आप देखना बड़ी इंपॉर्स को बताले लगड़ें यह तो टूल बॉक्स है बिल्कुर इसका काम है जिसमें से आज मैंन दो टूल सिखाके जाने हैं एक टूल यह है इसका नाम है मूव और दूसरा टूल मैंने यह सिखाना है आपको कम असकम मैं चाहरा था कि आप यह यहां तक टूल सीख लोज यह वाले रेक्टेंगल हिलिप्स ट्राइंगल पॉलिकॉन और लाइन लगाना यह आपने अगर आ याद रखना अगर आपको कहूं यह रेक्टेंगल है इसको मूव करके थोड़ा स्फाईड पर करना है इसको क्लिक करोगे यह अच्छा मधगी बात देखो जब मैं क्लिक करता हो ना उस इसको क्लिक करता हो यह यह एसे नहीं हो रहा है इसमें एक औप्शन है जो टिक कोई ह है यह लिखा है आटमेटिकी स्लेक्ट लेयर बाइख क्लिकिंग और विजिबल अच्छा अगर यह अफ होगा इक चीज यार्त ना जब कभी एक डाक्मेंट बनता है नहीं जैसी बना यह वाला डाकमेंट आप फॉरण से पहले लेयर पक्लिक्क करनाई यह car कि यह आगी होगी आपको इसकी यह ना होता है कि यह नव भाइड होता है वसका लगड ठ्रट किया है white. ये color कहां से ये आपको यहाँ पे भी दीख रहा है background color क्या है? white. इसको वगर change कर दो ये colors यहाँ से change हो जाती है click करने पे. एक foreground होता है एक background होता है actually, क्या ये color जो इस वक्त है इसके अंदर क्या इसको change कर सकते हैं हम लोग ऐचूब के ऐख सकते हैं आप ने यहां पर और अगर उसके हих सबकिन पर इंट्ट्र पैग्राउंड को सब्सक्राइद निदो फार बस्क्राइस जो में फीचे जो सबसें ढूंट पड improper यथा बैग्राउंड रहां इसको इसको पोडिप आपको यह नहीं की जियाद होती है आपको असारी का बताऊं एरेट मैंनु के निदर यह फेल होता है आप इसका क्लर यहां से भी देशाएं यह क्या लिखाव है और यह क्या लिखाव है वहां से यह वाले उनलों और आपको यह सब्सक्क्राह नेजये एक लिख करूंज को कि इस्सक्तप वह क्या होता है होता है यहां यहां बहुत आया था यहां बहुत जब आपने निया डॉक्टमेंट रेडी किया था आपने यहां पर यह बताया नहीं था आपने बैग्राउंड कॉंटेंट वाइट यह वह वाइट है लेकिन अगर आप वो ने कहा कि मुझे इसके ग्राउंड या बेस करें कुछ और करना है मसले को यह जो आप फॉर्डाउं ऑ्न केनवस और बैक्सपेस ब कि और यह याद रखना बाइडिक वह दो आ वह ब्लाक होता है यह इस तरह समय हो एंप क्लाउंड ब्लाक है और ऑपकलर मैं क्या है प्राउंड डीफॉल्ड कर दो डीफॉल्ड default यहां इस पे क्लिक कर दो अब डिफॉल्ट ब्लाक और इस वाइट अगर इनको आपने रखना है एक फोर्गांट बाग्राउंड कंड्रोल बैक स्पेस एंड और बैक स्पेस बैक्राउंड लियर जो पाइड एक ही लियर होती है उसका नाम क्या होता है और यह क्या होती है लॉक क्या लिखाव है यह लॉक लॉक को आफ कर दूं यह क्यों लॉक है यह भी बताऊंगा आप इंशादा इसको अनलॉक करते हैं यह देखूं और अटमेटिकल इसकी नाम क्या देदी आइसका लेज़ी रो ग्राउंड लेजर बेस लेजर ग्राउंड लेजर जीरो लेजर अच्छा एक चीज़ और गवर करो मैंने आगों कल शेट समझानी सिखाई थी लेज़ पर फोकस करना आज जैसी मैं कोई शेप बनाता हूं कि शेप कर साहते दे रही हा जो इक और बनाते और बनाते हैं और बनाते हैं ऑर बनाते हैं जैसे जैसे आप शेथे बनाते जारहे हो आपके स्थेख कि नामjam उपर populate अगर खुदाना खास ता आप से बंद हो जाए ऐसे आगो सर आपने लेर का बताया तो तो नजरी नहीं आ रहा इदर फिकर नहीं करनी आपने आपने विड़्ो मेन्यू में जाना है यहां से लेर्स का पैनल आपको यह नजर आए इसको जरूर वान रखना और कोई पैनल अन हो ना हो यह सामने रखना अगर आप अच्छे तरीके से फोटोशॉप सीखना चाहरे हो जिसने लेर्स को सीख लिया फोटोशॉप ऑल्मूस 20 परसंट सीख लिया उसने काफी हैवी पैनल है इसको इंडिस्टेंट करना है क्योंकि इसके साथ बटन यह देख रहें नीचे लोग यह देखलो यह देखलो यहाँ जो बहुत यह पैनल फुद ही अपने अंदर काफी option को समेटके रख रहा है फिर लिए लॉट पना काम है इस अशानला बड़ा मज़े का काम है जब यह सारे लॉट सापको सिखाऊंगा और आपको फोटोशॉप काफियत तक अच्छा आजएगा तो लेयर पैनल आप समझे लो यह इसकी लाइफ लाइन है इसके बगार लेयर के बगार फोटोशॉप अदूरा है तो लेयर को आपने अंडिस्टैंड कर लेना है आज की लिए और यह चीज़ आदकना जब कोई नया ड लेयर देता है लेयर जीरो और एक और चीज़ इसमें जैसे जैसे आप इसमें मजीद अलिमेंट्स डालते हो स्टैकिंग और में वो एलिमेंट फ्रेंट पे अनाच शुरू हो जाता है अब अगर मैं आपको कहूं कि क्या यह ब्लैक जो फिल है और स्टोक इसका जो है क्या चीज़ हो सकता है हिलिप्स का बिल्कुर हो सकता है अगर मैं साइट पे क्लिक करो ना इस लेयर पे आग पता सब्सक्राइब क्यों ब्लैक सरकल है और ब्लैक ही रेक्टेंगल है ब्लैक यूपर ब्लैक तो दिखाई नहीं दिए रहा है अब एक ही चीज़ है देखने के लिए लेयर पैनल यहाँ पे क्लिक करो इसनले इम्पॉटमड हो जाता है कुछ एलिमेट ऐसी होते हैं जो आपको समय करता है एक सब्सक्राइब कर सकते हो ज्रेओं करते हो इस से आप एक एक करते हुंकर कर दो यहां से अपट कर दो करना यह लों कर दो फिर अगर आभर आपने करना अगर आप कोई और डूल पे क्लिक कर दिया दो अगर आप सेट करने के लिए आपके पास जो इसके रैलेवंट प्रॉपर्टी सें जो कि ऊपर आती है यहां पे वो दिखाई ने दे रही है कि टूल किसके थूरू बनाया गया था याद है आपको यहां से बनाया गया था इस पे जब तक क्लिक नहीं करोगे पहला काम उस लेयर के अलिम कि अगया है कि यह स्ट्रोक भी दे दू तो यह कलर के रखने हैं ब्लु कर दू यह लोग हो गया और बताओ और क्या करना है मुझे इसकी बढ़ाना है वेट जिसे बोलते हैं यह लोग मुझे इसका लाइन डा स्टाइल भी चेंज करना है यह लो नहीं कुछ नहीं करना है आपने जस्ट इसके उपर क्लिक करना है स्टोक पे यह और कलर बता दो जो तिल करता है कर दो कंटिनुटी डॉटेड डैशिस सॉलिड यह अच्छा इसमें देखो मज़े की बाद यह देख रहे हैं ऑप्शन्स हैं इसमें काफी सारी यह देखो राउंड यह देख रहे हैं इसके कैफ्स राउंड यह शाप यह टूवर्ड इस एंकर पॉइंट और यह भी है जी जिनाब यह रेक्टेंगल के लिए हैं आपको बता है सरगल का कोई कॉर्णर होता है कॉर्णर किसका होता है रेक्टेंगल का और दूसरी चीज एक और गार करो क्या यह जो आपका लगा है स्टोक हाफ इन है हाफ आउट है देख रहे हूं हाफ इस शेप के इन है और हाफ आउट हुआ है समझा रही है अगर आप चाहों कि इस शेप के इंसाइड आज वाटर कि देख रही ये यह से यह सैंटर हाफ इन है यह आप इनहीं है इंसाइड इस्टोक से और है यहीं सब्सक्राइब करना होता है यह इंसाइड आ गिया और अगर मैं कहूं मुझे जिनाब अपनी रेक्टेंगल को सेट करना है यह जो नीचे पड़ी लिए कर लेते हैं यह लोग क्लिक किया अब अच्छा बेठर आप्शन एए है कि आपंने एक काम करना है मैं इद्धर क्लिक करता हूँ यह स्लेक नहीं ओर है हां ही और और आप ग्लिए सुलत हो यह गेffướक्ण करते हो का इस से भाष Tomb करतो किा भुलिए הत्मार्टकर सी इलिफ्स वाली जिसका स्टोक अब क्या आपकी स्टाइंगल स्टाइंग मैं इधर क्लिक करता हूँ क्या इधर क्लिक करता हूँ देखो लेरोदेखा उने अब आपने जिन्देगा क्योंको असान कैसे बनाया यहां से इसको अगर आफ कर दिया गलती से भी अब आप एक ही तरीका स्वेक करने का हूँ यह अच्छा एक मैं टिक्ट देता हूँ आपको आपने जब किसी शेप को स्लैक यह ने लेयर को एक काम ज़रूर करना आप कहते हो सर इसके हैंडल नहीं आते हैं जिससे मैं पकड़के इसको खेंचूंगा स्टेच करूंगा रोटेट करूंगा वह हैंडल आने का एक तरीका होता है कंट्रॉल टी ट्रांस्वामेशन अब और उसको कैसे देखते हैं मैं उनको यह गयता हूँ एडिट मैं में जाओ और ट्रांस्फॉर्म क्या लिखा है यह यूज कर लिया करो इसे हैंडल भी आ जाएंगे और आप अराम से इसको साइज वाइस करना हो स्ट्रेच करना हो रुटेट करना हो सब कुछ पॉसिबल है किसे और हैंडल आपका कब आएगा जब आपको ओनर्स पर जाओगे थोड़ा सा भाहर आगया इसका मतलब यह रेक्टेंगल बिसाल के तौर पर यह रेक्टेंगल आप एक असान काम कर अच्छा एक चीज और जब आप कुछ कर रहे होते हो तीना ट्रांस्वामेशन यह उपर ऌब और इधर क्लिक करते हो इधर क्लिक करते हो उसे पर भी और बटन ऊउगा आपको यहां पर कलिक करके ऐसे करने की ज़ुरदी कोई नहीं और ऑप दिक्लिकλιक करो यह देख एधर है सेलेक्शन हो रही है द पहले हैं अब और यह आप इसको आपने यहां पर इसको ऐसे एक्टिवेट करके मूफ करना है आपने इसको करना है कि करो जाव कर जाएंगए स्ट्रेश करना है इसकी चीठेश करनी और गर्द उपर देखो किया व और ओपर इसका मतलब है आपने जिस टूल से वो क्रियेट की है न ऑबजेक्ट उस टूल को क्लिक करना जरूरी वरना ऑप्शन उपर वाली आपको दिखाई नहीं देंगी और यहां से आप इसली जो फिल करना चाहूँ अच्छा मज़े की बात सुनों फिलिंग में इतनी ज्यदा वरा जीद बढ़ भाड़ा आफ शेय hou ब्रहर है यह फुल ब्लाक वैइट अस्तुर लाइट का हो रही यह शेड डाक पिक्जल्स को एड़ किया जा रहा है और यह फाइनली यह आपका इससे ज्यादा यह ग्रे यह दर्मियान में ग्रेश कहलाते हैं वाइट एंड ब्लैक के दर्मियान में क्या होते हैं ग्रेशिट अगर यहां को पसंद नहीं है इधर आजो और भी है वराइट यह फिर प्योर कलर्स की डाक शेड्स भी है यह देखो यह दाक शेड्स हैं साले फिर आगया जो आप बिल्कुल चेंज भी कर सकते हैं आप जस्को क्लिक करते जाओ और यहां से जनाब आप जो कलर आपको पसंद है वह फिल्मे से आप आन कर दो और नहीं चाहिए इसको आप आ दो आपको इसकी फिलिंग अफ कर नहीं है यह नन इस फिल आप होती क्या हूआ हो और पार देख रहे है उसके पीछे क्या वह भी नदर आ रहा है ब्लैक हैं एक एक रेक्टेंगल बडावा नदर आ रहा है अच्छा सालिट कर देना है तो यह ऑप्शन है कि जो भी कलर देंआ अब देते हो आ आप more than one color भी सुराथ सकतर असमें रखसक्ते हैं से फुसक्रेदिंट्स ये देखो डेखरा है दो में आ गया ये आप linear है इसको रेडियल कर लो इसको एंगल कर लो इसको रिफ्लेक्ट drilling और पी इसको diamond में ले हूँ यह सारे के अप Scoo अगर आप कहो कि मैं इसमें मजीर अपनी मर्जी से एड़ान कर सकते हैं तो आप इसमें अपनी मर्जी से एड़ान कर सकते हो जो भी कलर इसमें रखना चाहो आप यहां पे इसकी डिफ्रेंट वैल्यूस के साथ जा सकते हो इसमें अब आपके पास दो शेट्स हैं एक ब्लैक ह सब्सक्राइब करना लाजम फिर यह शेप को ऑन करना लाजमी फिर यह आप्शन आएंगी उपर बाद सुन्ट कहते हैं सर वो मैं फिल करता हूं मुझे तो ऑप्शन नजर नहीं आ रही यह वाद है टूल बॉक्स नहीं आ रहा वजह क्या होती है विडियो मैनियों इस्टूरंट्स यह आप यहां पर अगर थोड़ा सा नीची आ जो बॉटम पर यह दो चीजें आपने हर सुरत में आउन रखनी हैं एक हैं ऑप्शन एक हैं टूल्स टूल्स इसको बोलते हैं ऑप्शन जो आप क्लिक करने पे उसकी रिस्पेक्टिव ऑप्शन आती हैं जिस बटन पे भी क्लिक करते हैं उसकी रिस्पेक्टिव ऑप्शन उपर आती हैं तो इसके respective options आरी है बाद अका student को ये दोनों इसके एक नहीं दिखती वजह क्या होती है window menu window menu में से हम में से किसी ने इसको off कर दिया हो हम में से किसी ने इसको off कर दिया हो ना दो tools नदर आएंगे ना उसके respective option नदर आएंगे से प्रॉब्लम यहां यहां तक की बंद कर देता है यहां तक कि इनकी प्लॉपर्टी अभी हमने नहीं की गो के ऊपस हमने अभी दंग किये को के सब कुछ भूजा जाता है आपने इस हथ तक इस में जाके disturbance create करती हैं यह हर एक पैनल को अथा के मैं cross कर रहा हूं यह हर एक पैनल को ठाके मैं cross कर रहे हैं आज मैंने सिर्फ एक पैनल को एक एक चीज को वापिस लेकिया हो लेज को कि अगलर्स को स्वाचिस को जो कि पहले थे एक एक करके लेओ या गया पिर दूसरे को लेओ लानी है या गया जहां प्लेस करने अगर इस तरह करने बैठो गे ना आप बहुत टाइम लगेगा अरेंजमेंट आपको वैसे भी बू पाथ और एक और ऑप्शन इसके साथ थी अब मैं भूल गया हूं असान तरीका विंडो मैंने में जाओ स्टूरंस और इससे निपटने का एगी तरीका है वर्क स्पेस यह होती है अब वर्क स्पेस क्या होती है कैसे बनती है बताने लगां आपको इसो रिसेट करता है एव यह से बन जाएगा इसलिए फूटोशॉप ने जब यह साफियर बनाया इन चारों को एक ग्रूप में रखा इचारों ही कलर्स के हवाले सी हैं जो कर रहा हूं यह यहां से कर रहा हुँ यह बाहता है यह ग्रीरिट्ट इन इस प्रूंट चाहे आप इस यह कुस लएक कर लो एक ही बात है यह पैटरन है यह ग्रेडियंट्स है चाहिए यहां से कर लो students चाहिए आप यह ग्रेडियंट्स में चले जाओ यहां से कर लो एक ही बात है इसका मतलब यह है यह पैनल भी आपके पास alternate है है इसका इसलिए इसलिए बाद उकात इसको आफ कर दिये जाता है यह सुरी options को बाद कर यह होती है वह क्योंकि सारे काम अब इदर से कर रहे होती हूं इसलिए यह important है swatches होगे gradients होगे patterns होगे और सबसे important जो है इंशाला इसको भी लेयर का पता companion टैप कॉंस है चैनल पाथ यह तीन चीज़ें कटी होगे लेकिन अगर आप इसको अलग भी रखना चाहो ट्रैक आउट कर दो यह वापिस रखना है ब्रैगन कर दो जहां रखना है यह लो तरतीब आगे बीच हो जो कोई मसला ने इस ट्रैक करके रख दो यह कि आपको बाहिंने का लाए पैनल यह ठो है यह चुटव सिस स मझा रही है आपको आज मैंने क्या सिखाया मैंने आपको क्च शिपस को इनसर्ट करना सिखाया आपने के उपर कैंष से उपर मैंने आप गुला रूलर ऑन कर देना रूलर ऑन करने के बार मैंने यह बोला कि अगर आपका स्केल के साथ कंफर्टेबल नहीं हो कुछ और हुआ हुआ है सेंटीमीटर हुआ इमेज में इमेज में यह उता है जी करंट केतना है वह भी बता रहा है कितना बढ़ारा है वह बता दो टोटल मैंने इसको दस्कर ना है लुग तली है अब आगर न फूझा है बढ़ा गया जिसना मिस ने पूछा था भी ये साइड पर यह आ गया चोट चोटे आप अगर गौर करो लेयर में जो ग्राउंड लेयर है बैक्राउंड इसे बोलते हैं ये ये है इसकी फिलिंग कौन सी होई रिया बताओ जरा फिल किया इसकी वाइट वाइट है ना अब इसका फिल आप दुबारा से करना पड़ेगा आपका अगर एरिया बढ़ाया है तो इ पर ले जाओ यहां से कौन सा गलर रखने है बैक्राउंड और वाइट चाहिए रिफिल हो नहीं किया हो तो टैंशन लेनी नहीं आपने जब बड़ा एरिया करते हो लो ट्रांस्पेरेंट रखता है उसे वह होते हो जो आपको ग्रेंट के लिए बॉक्से नदरा रहते हैं म अब अ को सब्सक्राइप बाप सब्सक्राइज है औरॉरr इअल पार सब्सक्राइब ब्लैक एंड वाइट ठीक है अगर आपने कैनवस को ऐसे फूर ग्राउंड के तौर पर ट्रीट करना के साथ वह भी कर सकते हैं अगर आप कहते हैं सर मुझे कीजवीज याद नहीं होती असान सा तरीका एक सी और आपको और कीजेगा आपको लेयर को स्लेक्ट करना जरूरी है मिसाल के तौर पर अगर मुझे से गलती से यह लेयर स्लेक्ट है उपर वाली रेक्टेंगल वरी अब आप बैक स्पेस करता हूं यह किसके अंदर जा रहा है कलर उस रेक्टेंगल में जा रहा है यह देख रहे हैं यह रेक्टेंगल में जा रहा है जो लेयर का इस वक्ट स् इसका मतलब है लेरी इंपॉर्टन जब भी काम करना है आपने पहले देख लेना किस लेर पर हो लेर को जब आप देखोंगे नहीं एक्टिव एरिया एक्टिव लेर कौन सी है उसको क्लिक करना लाजमी है वरना आपको समझ नहीं आएगी कि फूग रहा है अगर आपने सरकल को लेना है इसको मैंने क्लिक कर दिया अब अगर और बैक स्पेस करूंगा यहां कंट्रोल बैक स्पेस करूंगा यह अगर आप अगर आप यह की इसके थूरू नहीं जाना चाहरे तो मैंने थोड़ी देर पहले बोला अरेट में फिल भी तो है अरेट में यहां से फिल ऑप्शन यह एक्टिवेट वैसे इसके लिए नहीं होती है आप इसको यहां से फिल कर सकते हैं अगर आपने फिल नहीं करना नन कर तो खाली हो गया सॉलिट करने के लिए और यह आप शेर्ट बतातों आना यह अबर नहीं और निची आजबूँ और इस के तो और हैं और अगर इसम्में हो चेंगी इस रिकॉयर्ट हैं水 मदद्ध इसصव लिटूट्थ की वाज सुनों कि लीनियर है लीनियर का मतब एक कलर दूसरी की तरफ जा रहा है स्टार्टिंग कलर इस परपल एंडिंग कलर इस ब्लू इसके उपर अवेलेबल आप सो चेंज करना चाह रहे हो डबल क्लिक करो चेंज कर दो कलर चेंज नहीं होगे यह रैट से ब्लू की तरफ ब्लू भी चेंज करना चोटी चोटी चीज़ें यह आप जब करोगे ना तो आपको यहां बें समझानी शुरू हो जाएगी लीनियर है यह एक कलर दूसरी की तरफ ब्लेंड होते पे जा रहा है अगर आप कहत feld फी एदल कि रीडियलिंग्यल तो वर्ड़ आॉटर आउटर पांडरी एडर में जा रहा है कि य अन किया इसके यह 109 डिप्री में को अंतलों से 90 90 में डिवरी है इसको आप यहां से भी चेंज कर सकते हैं जैसे आप चाहँ इसकी यह यह देखो तेज़ और आप इसको स्केल करना चाहिए यह स्केल कर रहा है उसको यहां पे स्केल आपको चीज अगर आप कर रहे हैं तो ऐसे नजर नहीं आ रही है यह आप लीनियर में देखो आए यह अप यह थेक्हों यह आप्र टाइमंड में स्केलड़ काफी मैंने आ एकड़ीव अब यह जब्लो करकू है वाल जग्रूब सिरह और हन्स यह यह beiden है यह सकैल यह यह सकैल अरन्स इसकैल और अगर आपने बहुत सहता हEकर दी आपको एग एक लूख झर Kr स्केल डाउन कर से नजह रखने हैं आपने एलिमेंट के उपर र 봄 और रखना चाहरे हो और ये चीजी आपकी इसके सcentered में संट्रिक सेंट्रिक संट्रिक संट्रिक सेंट्रिक स्केश्ल आप डाउन इसके बीड़ करके यहां से इसकी एंगल वैल्यू को रूटेट करके और अगर आप चाहरे हो एक थर्ड कलर भी इन्वाल्व करना है लो इस अधर कलर आगया क्लिक करते जो फोर्थ कलर आ गया यह फिफ्ट कलर आ गया सिंपल क्लिक कुछ भी नहीं करना सिंपल क्लिक यह सारे वाइट शीड जाले कोई मसला नहीं डबल क्लिक करो आगे यहां पर डबल क्लिक करो आगे यहां पर डबल क्लिक करो बैसके लोग आले 12 नजरिक निया बालगना गलती से ही हो जाता है पुर्ट कर रहे हो देन हो हुई कुछ नहीं रहा है किस स्केलेंगे और यहां से एंगल इसकी वाल्यो आगे पीछे आप कर सकते और यह चीज आपको बाकियों में भी इसकी पैसिस नज़र आएगी यह देखो मल्टी है और यह बहुत बुरा लग रहा है यह लोग निकाल डॉप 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 जस्को अपनी मर्जी से कम ज्यादा कर सकते हो यह इसके लाप यह बढ़ती जा रही है तो यह आप इसको दूरूर देखिए यह आप यहां से अगर को इंट्रोडूस क करवाते भी कलर कोई बीच में कलर की इंट्रोडूस कर वाते भी हो इसको फर्दर आप कंट्रोल कर सकते हो मैं फोड़ा डिफरेंट ही ले ले लेता हूं ताकि आपको इसकी वैल्यूस को सेंस करने में असान यह ब्लू येलो एंड रेड यहां से इसको आप काम ज्यादा भ गया यहां से कलर सका स्प्रेटिंग कर सकते हैं यहां से भी आप इसकी वैलीव को काम ज्यादा कर सकते हैं रेड जो कर रहे हो आपके इस शेप के अंदर वो रिफ्लेक्ट हो रहा है समय आ रही है तो आप इसका मतलब मूर देन वन कलर के इलावा मजीर इंडिडूस कर वा सकते हो और आपको नहीं चाहिए ड्रॉप करतो ड्रैगन ड्रॉप और अगर आपको सिंगल कलर चाहिए था यह ले लेते नहीं चाहिए यह ले लेते मल्टी चाहिए ग्रेडियंट चाहिए यह ले लो और यह यहां से कर लो जनाब यह स्टूरेंट्स आप यहां से कर लो एक ही बात है है स्वाचिस इंगल करेंट रेडियंट मल्टी कलर यolf और भी है एगर रेडी में है और अगर आप इसमें मजीद काम चाही हो तो यहां से आप इसके पोड़ा पूचीज अब करना था चीज़ भी कर सकते हैं यहां से आप चाहिए इसको आप colors में इसको delete भी कर सकते हैं, rename भी कर सकते हैं, यह सारी चीज़े पॉसिबल होती हैं, अभी आप जो है, वो यहाँ पे जैसे जैसे आप नीचे store down करोगे, काफी सारी इसमें variations हैं, आप जो इसमें color gradient से डालना चाहो, यहाँ पे आप click करके add on कर सकते हो, और यहाँ प यहाँ पे आगया हैं, तो आप इस पे click करके इसमें मजीद changes भी कर सकते हो, यहाँ से जाके आप color को change भी कर सकते हो, linear ले लो, radial ले लो, angle ले लो, refracted ले लो, diamond ले लो, जो color आपको इसमें mod पसंद है, वो यहाँ से आप on कर दो, color को introduce कर वाओ, और यहाँ से आप colors को अगर च change करनी है, यहाँ में इंट्रोज करवाना है, आप click करके यहाँ से भी, जितने colors आप इसमें add-on करना चाहो, कर सकते हो, और double click करने से इसकी value को यहाँ से भी change कर सकते हो, यह आपने करके देखना है, इतने की detail है, इतने की detail है, एक एक चीज़ को हम लेके पैड़ जाएंगे, तो काफी time हमारा लग जाएगा, लेकिन मैंने main main इसका आपको filling के point view से shape के अंदर कोई भी shape हो, इस तरह आप fill color डालना हो, यह stroke डालना हो, stroke के लिए भी same scene है, वोई box आ गया, पहले क्या आपने put किया था, inside shape किया था, अब क्या कर रहा है, उसके stroke में कर रहा है, जैसे boundary बोल अब यह क्या off हुआ, stroke, क्या single color, yes, single color, change करना, yellow, yellow, gradient डालने, gradient डाल देते हैं, yellow, अब यह bottom में gradient आया है, stroke जिसे बोलते हैं, इसमें changes होई तरीका, यहां तक जी, आज जो मैंने आपको, दो shapes को, उसके अंदर fill कैसे करते हैं, stroke पे काम कैसे करते हैं, इसके अंदर जो none से लेके, solid से लेके, आप इसके अंदर gradient से लेके, pattern अगर डालने, pattern भी उसी तरह, pattern इसमें खा, pattern आप, फिल्में भी ढाल सकते है, pattern आप, stroke में भी टाल सकते है, pattern, और रहरत है, यह फ्लमे और विल्मे करोगे, film फिल्मे होगे, stroke में होगे, stroke में आएंगे, यह patterns है, water pattern भी है यह देखो जहां कहीं use करना हो कर सकते हो और यहां तक के students pattern जो है बड़े limited से हैं इन patterns को अगर आप चाहो अगर आप चाहो इसको भी यहां से scale down आप कर सकते हैं same उसी तरह यह देख रहे हैं बड़े size में pattern हो गया यह चोटा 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 पैटर यह बिल्कुँ डॉट्स में नजर आ रहा है यह देख रहे हैं पैटर बड़ा हो रहा है जो भी होगा grass लेज़े देखो यह स्केल यहां से भी डाउप कर सकते हैं यह देखो उसके अंदर का pattern का स्केल आउट डाउण आप यह देखो पैटरन की विजिबिलिटी अच्छी होगी बिक साइज में होगी और एंगल वाइस भी इसको रोटेट कर सकते हैं यहां से माउस के साथ कर लीजेगा एरोगी के साथ कर लीजेगा यह आपको पैटरन की किसे अपलाई होते हैं यह सारी की सारी आप दो चीजों को अलग रखिएगा एक होती है शेप एक शेप की फिल होती है एक उसका स्ट्रोक की कलर सब्सक्राइब यह हैं इसमें अपि आपको यह जो है आपको आज कर दिन नहीं बता रहा यह बड़ी सब्सक्राइब के लिए इंट्रसेक के लिए यह लाइन मेंड के होती है यह आप्शेँन यह आपको और चेंज करने के लिए और समयते हो इस शेप को पीशे रेहे कर आना है यह आप यहांसे बड़ा इसली कर सकते हो इसको ऑटर में इसको आगे में आज्या वाकि इसके बारे में आसानी थे एक पीछे जली गई है एलिप्स जिसको मैंने स्लेक किया वाता यह देखो यह फायदा है किसका लेड़ सक ड्रैगन ड्रॉप कर सकते हो यह देखो कि शेप उपर आगी है मदीद उपर लेक्टेंगल के पीछे है और एक रेक्टेंगल जो पीछे चला गया एक आगया एक पीछे यह देखो यह रेक्टेंगल अब सिर्फ अब यह फ्रंट पर दिया पीछी चलेगे देख रहे हैं और आपने क्लिक करना है जिस शेप का और चीज करता है अब याद रिखना की कोई नई चीज बनती है उपर आती है यह लिए और अगर आप इसका और चेंज करना चाहों यहां से ट्राइग करके ड्रॉप कर सकते हैं बिल्गुल में पीछे लिए जाता हूँ देख रहे हों शेप बिल्गुल बिहाइंड चली गई है और अगर आप इसको क्लिक करके फ्रंट पी लेकर आना चाहरे हों स्टैप बेस्टैप लएकर आना चाहरे हैं यह लों यह आपके स्टैप है स्टैप जो पीछे वारी शेप है और बेतर ही है इनके नाम भी रखा करो अभी मैं आपको नाम के लिए नहीं कह रहा नाम इसका रख लो नाम जो इसके डिफॉल्ट है एलिप्स वान एक्टेंगल वान टू त्री फॉर कोई बात नहीं आप इसको ना नान दिबल क्लिक करते ем कर देते हैं लेकिन आप चाहाऊंचानने में समय में में डेजाइन केंदर प्रॉब्लम हो रही है आप उनको इंडिविजिली हर एक एलिमेंट के लेयर का नाम भी रखते हैं अच्छा इसके साथ पता क्यों सी होती है चैनल और वैसे तो यहां भी पाथ दिख रहा है और यहां प्रेस करोगे तब भी हो जाएगा और यहां विक्लिक करने से भी लेड़ का पैनल गाइब हो जाता है और अगर आप इसमें के कोई डिस्टरबंस फील करो स्टूर्ण्स तो आपने एक काम किया करने कि आपने काम यह करना है विंडो पैनल में जाके वर्क स्पेस की वैल्यूस को जो की डिफॉल्ट होती है इसको रिसेट करते हैं आपका अगर डिस्टरब हो जैना इन्वार्म वर्किंग इन्वार्मेंट इसे बोड़ें वर्क स्पेस ऐसी स्वेश जो ग्राफिक डिजाइनर अपने लिए करता है इसके अंदर क्या के शामिल है वो में बता दो अगर आप और करो वो देख रहे हो टूल बॉक्स कहां पर मैंने रख दिया होता कहा है कर मैंने कि दर दि सबसे असान होता है क्या इसका मतलब है वर्क स्पेस जिसका नाम इसको क्या है मैं आपको दिखा दोबारा से वर्क स्पेस के वारे में आपको बताओं का वर्क स्पेस क्या होती है साथ-साथ यह तो आप काम करो ना यह टूल्स की थोड़ी सी पैक्टिस आपने जरूर करनी करो और इसको अपनी मर्जी सके तूल कॉल में ये सिंगल कॉलम में यह पता क्या होता है इसके बढे नीचे और दिखाई नहीं दे रहे हैं मैं इसको आपको यह कहूंगा इसको डबल कॉलम में लें जाओ इसको प्लट भी सकते हो यह देखो सब्सक्राइब कर इसे के दूब लीए और आपने क्लिक रहे हैं से स्वाप कर ना कि लिए होता है और वां मैं इसका तरह है जब आगको मैं कर वाँ गड़ेंगा ब्रेश कोना इसे बाइश को लॉव प्रेश नहीं अब डिया सिर्फ समझाने के लिए जो ब्रेश के ब्रेसिंट साहब को यहां नहीं आती है जिसा लगता है लगता है ब्लैक लगता है भी चीज़ है प्रश सब कुछ होगा स्टाप पैस्ट यह देखो यह प्रस्ट लग रहे हैं किस कलर का लग रहा है इसका मतलब इसको कर चेंज कर लेंगे तो फोरगा। समझेरें फोरगरान तो बात यह है कि फोर गरओं जो स्दॉर्पिंग करनी ओःओ यह अब ग्रीन का ब्रश हो गया यह प्रेश की बात कर रहा हूं प्रेश के बहुत डिटेल है बड़ा मज़े का टूल है इसको इसी नहीं लेना बहुत जबर्लस इस ऑप्शन कुछ भी आप इनको क्लिक करो डिलीट क्लिक करो डिलीट क्लिक करो डिलीट इसको ड्रैक करके इसकी दस्टमीन पर चोड़ दो ड्रैग करके डस्पिन पे शोड़ दो सब कुछ किया है जो भी था सब कुछ किया है मजीद दुबारा जगर आप पॉपलेट करना चाओ यह देखो कुछ भी बनाते हैं जैसे जैसे जो जो बनेगा वो सामने आता जाएगा जैसे जैसे जो जो बनेगा वो सामने आता जाएगा बेर्बूर होती है इसकी कॉपी बना सकते है अभी मैं बनाना सिकाता हूँ अच्छा जैसे जैसे जो जो बनाओगे यहां बनता जाएगा क्लिक करते जाओ और वो शेप बनाते जाओ इस सारी शेपस है मौजूद लाइन भी है और जो बन रहा है देख रहे हूँ इसलिए बोला लेड्स को समय लो लेड्स समय ना बहुत इंपोर्टन्ट है लेड्स अगर समझ आनी शुरू होगी तो बहुत आपको असान होज़ेगा अच्छा एक और मैं आपको चीज़ बताओ आपने एक चीज़ का ख्याल रखना है जब आप इन में से शेप कोई भी स्लैक करो एक चीज़ का ख्याल रखेगा यह उपर शेप होना चाहिए बाद गरने स्टूर्ट यहां पाथ कर देते है पाथ कर देते हैं अब होगा गया जनाव यह होगा जब यह कुछ बनेगा ना यह शेप नहीं है पाथ है पाथ क्या चीज़ है इसको एक स्प्रेंट करूंगा इसको आपने बस एक चीज़ का आपने ख्याल करना है जब चोई चीज़ बनाओ इन में से कोई भी शेप ड्रॉ करो आपने एक इस्तियात करनी है उपर देख लेना यहां पे शेप पिक्जल ना हो पाथ ना हो शेप फिर आप बनाना शूब करें और एक और चीज़ बता दो जाते जाते इन ऑप्शन को डिसकर्स करते हुए कि यह रैक्टैंगल है रैक्टैंगल समझत यो कि जिसमें विट्स ओर हईट आपजिट साइट की बराबर होती है इसे आप बोलती हूं रैक्टैंगल अगर आप चाह रहे हों कि मैं यहां वे रॉग करूँ इक्वल साइट्स की जिसे स्वेर बोलते हैं आपने से शिफ्ट प्रेस करते हैं शिफ्ट शिफ्ट बन गई छोड़ दिया है अब दुबारा से देखो एक और रेक्टेंगल बनाता हूं यहां पर शिफ्ट कर देंदें ताकि आपको पता भी चले हो क्या रहा है कि रेक्टेंगल आप दोसी इंसाइड को मैंने बना दी सुरी एक काम बई सिसाये ऑरहर घाटेंगल बनादी बनाने के बाद आप आप कोड़ कि आपना कि इसे यह ड्रैग करते हो अगर यह स्कुर्ड ना बन रहा हो आप से एक तो स्कुर्ड ऐसे आप खुद से मालूम कर सकते विप्ट और राइट आपको दिखरी होती है किन्फूजन ओषिप्ट्रेस करते हैं सब्सक्राइब में इसको अगर आप से नहीं स्क्वेर बन रहा है और यही चीज रूल याद रखना सरकल के लिए अगर आप कुछ कर रहे हो और आप समय तो सरकल नहीं बरना सरकल क्या होता है यह इलिप्स सरकल इसको करने के लिए आपने याद रहे हैं याद प्रेस करना करें यहां से डिसाइड करने कर दें तीन अब पता मैं अगर कुछ बनाओंगा क्या प्राइंगल कि अगर यह साइड्स में कर दो चार अब पता क्या बनेगा एक स्वेर या रेक्टेंगल और अगर मैं इसको पांच कर दूंगा कि पांच साइड्स कर दूंगा चे साइड्स अगर मैं साथ कर दूंगा आठ्कर दूंगा दस कर दूंगा तो उत्री साइड्स बनती जाएंगी उस शेप की पालीकान पालीकॉन पालीकॉन को unique की यह आप पहले बतानी है फिर बनाना शूकर नहीं जो भी आप बना रहे हो डिजाइन पॉलिगाउन के तुरू पहले आपने डिसाइड करना है टूल को स्वेकर करके ऊपर देख लेना क्या है साइड देख लेना कितनी है बाकियों में ऐस सच कोई प्रॉपर्टी नहीं है इस तरह की तुकि आपको पता है रेक्टेंगल या स्वेर चार साइड से होती है ऐस सच यहां भी कोई प्रॉपर्टी इस की नहीं आ रही है हां कुछ आ रहा है वो बताता हूँ है सरकल लेते हो इसमें भी ऐस सच कोई इस तरह की प्रॉपर्टी नहीं आ रही लेकिन जब आप पॉलिगॉन लेते हो पॉलिगॉन में आप यहां पर डिसाइड करते हो पहले बनाने से पहले कितनी साइट्स मिनिम कितनी तीन से कम नहीं होती और मैक्सिमुम कितनी सब्सक्राइब कर दिया ना आप पॉलिगॉन बनाओगा आप लगेगा सरकल है क्योंकि पॉलिगॉन सरकल का अब इफेक्स चो कर रहा होगा इसको क्लोज्वी अगर वाच करो और क्लोज्वी वाच करो जूम करके यह जूम है यह देखो आपको बोला था ना कि रास्टर ग्राफिक्स रास्टर ग्राफिक्स में जब एक लेवल की हद तक आप उसे जूम करते हो तो वह पिक्सलेट होता है यह आपके कॉर्णर्स को इसकी बाउंडरी है ना उसके पिक्सल्स वैलिउस आपको विजिबल होने शुरू होगी और आ 2800Ops और जूम अगर आपने फुल स्क्रीम के लोग को तूरी विच्श के साब से हंड्रड पर स्थे यह freak जोँआउट ूआऊट ूप जुम आओ जुम आउट। गार्णुद० बिल्कुल कंट्रोल फ्लस इसकी शॉट कथ की है ओमिन की इन्च्रोल भी अरगर आपको कुई दिक्कत हो जो रही है उंड्रस्टेशनिंग में वैं तो आप डारेक्ट इस बटन पर क्लिक करो जूम के साथ ना यह एक्टिवीट हो जाते हैं फिट बाल का तर आपका आगो समय नहीं आती पता नहीं डिजाइन के तर किया आप जस्ट जूम पर क्लिक करके ना फिट स्क्रीन कर दिया करो कैनवस पूरी विट्ट और हाइट के साथ तो यह आपको पिक्सिलेशन वारे इफेक्शन जराने शुरू होता है यह देखो जूम इन का टूल है फस्ट वारे यह देखो अभी तक नहीं जैसे जैसे बढ़ा कर रहा हूं हंडर्ड परसंट पर आपको नॉर्मल दिखता है जो प्रिंटेबल होता है विजिबल होता है लेकिन जैसे आप बढ़ा करोगे लाज में एक टाइम ऐसा आएगा जब आपको इंडिविजिली एक एक पिक्जल नदर आना शुरू हो जाएगा उस इमेश का यह पिक्जल्स है सारे अच्छा यह देख रहे हों मैं एक बड़ी आपको काम की जीद आने लगाँ इसक्वर क्या बोलते हैं माउस हुई उपर नीचे कर रहा हूं और रहा है स्क्रीन और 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 के साथ करूंगा लेफ्ट राइट यह देको और के साथ करूंगा जूम आउट हो रहे हैं और के साथ क्या हो रहा है जूम आउट हो रहा है और अब जूम इन आपका करना हो तो जिनाभ आपने एक काम करना हूं मैं आपको एक चोटी सी टिप देदू, आप ये कर लीजेगा अपने मशीन पे, ये आपको काफी हद तक आपको असानी देगा जब जूम इन, जूम आउट करना होगा, काम जब डिटेल में करना होता है, जूम इन करना पड़ता है, ताकि आप देख सको क्या है सीन, तो इसक आगर जूम इन करो, तो जूम इन होगा, या आपको अभी आपके दोस्तने का कंट्रोल प्लस, या कंट्रोल माइनस, जूम इन, जूम आउट करने के लिए कैनवस को, इसकी बजाए मैं आपको एक असान सा तरीका बताऊं, आपने एरिट में जाना है, और बेलिकल बॉटम में यह आपका हैगा, जनाब टूल्स में, टूल्स के अंदर यह आउन कर देना, यह आप अपने लिए असानी कर लोगे, क्या लिखाव है, जूम इद स्कॉल वी, यह सेटिंग्स होती है, करनी पड़ती है, यह आउन करने से, यह करनी पड़ती है, यह आपको करनी पड़त और आपकी तरफ मैं रूल कर रहा हूं तो जूम इन कितना आसान होगा आपके लिए बजाए आप जूम टूल पर जाओ फिर इस से रेल्वेंट आप्शन पर जाओ यहां पर जूम आउट यहां जूम इन करो वेतर नहीं है कि आप माउस का यू यूज करनो वी जूम इन जू वील से नहीं होता है वील से हाँ होता है मैं आपको दिखा दूंगा अच्छा यह देखो यह प्रदा के कह रहा है यहां से आप कुछ और भी आप्शन को टेस्ट कर सके हैं 100% फिट स्क्रीन होल विट्ट के साथ आपको जूम करेगा विट्ट के साथ से इसको जूम करना स्क्रीन कर लो तो बेतर है इस आप्षिन की तरफ चले जाओ और जूम इंड जूम आउट से ये काम आप कर लो ठीक है आज की डेट में जो दो और चीज़ें आपको सिखा दी है वह आपको टूल सिखा दिया क्या नाम है जूम टूल से इसकी शॉटकट की है और इसके बारे में मैं फ्यूलाइंस में आपको यहां पर दिखाव भी देता हूं एक स्लाइड है इसको देख लो फिर मैं टूल्स को थोड़ा करूंगा आपके साथ यह देखो अभी जो मैंने आपको करवाया है यह टूल्स जो मी के लिए करने ये का नै सरा कुंट्रोल मैनिसक्रोट करने के लिए ऑन स्क्रिन adow pedirतिटम के लिए का डिक है कह थीक है दृगओ गौंट्रोल जीरों कंट्रोल एन एंडर परसें गर्स को एक कंट्रोल्स जोम न डूट एकडक two hundred percent roll zero fit screen पूरी kitchen को Fit कर देख तो體 control 100 percent यह एक एक तोormand control one control one upъóра्व सकते here control zero fit screen control minus is control plus और यह ही इस लिख locks और यह आपर मैं जुम अबर्ड कर लिखिया एक एक पूर्ड कि अब मैनिस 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 और जूमिन के लिए एक गडॉल प्रेस किया रखना है प्लस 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 जूम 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 और पूरे कैंवर्स को स्क्रीन पर एक ही वक्त में देखना है फिट और विट्स वर हैट के मताबिक कंट्रोल जीरो और उसको 100% स्कीन के उपर आपने रिजर्ट जो प्रिंटिंग में आने हो देखने हैं कि पिक्सलेट तो नहीं और आप एमीज कंट्रोल पाने अंडर प्लेर हैं और इसकी यह आप्शन है प्रेफरेंसेज में जाकर आपने सेट करने होती है दिस वान जोंवे क्योंन का इसस यहां हैं यह यपरेफरेंसेज कि यह सबसे नीचे आपरेफरेंसे में आपने जाना है यह टूल्स में दिस वन न और भी है जनल हैं इंटरफेस है अच्छा इंटरफेस भी है बाद करते हैं सार यह जो साइड वाला एरिया ना यह ब्लैक ब्लैक क्या यह चेंज नहीं हो जाएगा मुझे डिस्टर्ब कर रहा है यह वाला राइट प्लिक करके करो चेंज को यह चेंज कर लो कोई और रख रहे हैं कर यह लो यह लो बैगरांड नहीं कैंवस के बाहर वाला एरिया राइट लिक करके डिफॉल्ट डिफॉल्ट यह होता है ब्लैक प्यूर करना ग्रे करना यह लो और यह चीज एक चीज जो मैंने अभी सेट की है ना अगर जिसको नहीं पता वो यह भी कर सकता था एरिट में प्रेफरेंसिज में इंटरफेस क्या यह वही चीज नहीं है जो अभी आपको करने के में दिखाया यह अच्छे यह मकी किसी देखो बड़ी जबस चीज यह पता क्या करता है पुरी तीम अप्लाई कर देता है यह देखो ब्लैक टोन पुरा environment black कर देता है यह आम तोर पे जब हम काम कर रहे होते हैं नाइट में काम करते हैं हमें थोड़ा सा अपनी आइस को आइस को थोड़ा सा comfort zone में लेकि आना पड़ता है जब आप घंटो घंटो बैठे रहते हो ना laptop के सामने तो आपको थोड़ा सा आपकी eyes का थकावड का शिकार जाती है तो आप कर थीम अप्लाई कर लिया कर लिए को ओवराल देखो यह देखो ब्राइटनेस है बहुत सब्सक्राइब को चुब रहा है पूरा environment सेट हो रहा है तीम यहां सेट कर लोगा है कि यह सब्सक्राइब कूल सा लग रहा है नाइट टाइम पे काम करते व अभी केशुकल मेहणा हूनी श्रू हो जाएगे कि आप यहां से भिजुक कर सकते हो जाए há काम ज्यादा आप यहांसे इसको कर तो हो स्रायंड तांकर सको सब्सक्राइब करना वाला ए्रीया है इस सिरी पर फिर गेसे करको ज़ो की जो आपका बाउंडरी बांडेर पाहिर तो आज बता डिया है मैंने जूम टूल का बता दिया लगे हाथ एक और टूल को एक्स्प्लोर करूंगा आपके साथ वो है है यह वाला है एक फॉर हैं टो यह पदा कब यूज रोता है जो मिन कर दिया और करने के वाला आकर तो मुझे ज़रा राइट साइट पर जाना आएंगे लेफ्ट साइट पर जाना है यहां यह तो इसको तो समय ज्यादा आरही होगी जिसने नहीं किया वह भी समय रहे हैं कोई मसला नहीं अच्छा एक चीज़ और अगर मैंने इसके जूम आउट किया वे अब इसका कोई सबस्क्राइट है आप तो इसका कांब भी खतं हो गया ने इसका क्या गरो गया किदर जाना ए सारा कुछ नजरारा है सामने स्पेन पूरी की पूरी Canvass is okay फिर सब्धित को जा है यूज तब होता है जब आपने इसको एक हद तक large किया वैट और आपको surrounding वाला स्पेसबार सदिल तोल में हो से यहाँ पर क्लिक करने की कर्ण धूरतण नहीं को इसको करूंगा इसको काम करते और यहाँ तोड़ा सा नायमें पर करके स्पेस्वार कुछ स्पेस्वार कुछ अलाइन्मेंट कर रहे हुआ थैज पर तो गया हूं पर वील तो यह जोंपे लिए जोंप्री नीजूंप बील तूल वी तूल वही है उपर बूब मेरा मेरे दोनों काम हो रहे हैं जुम वाला भी और हें जोकी आपके लिए असानी की से ब्हु में उपचे हैं सब्येजा Um मैं मुव भी कर रहा था सारे आइटम्स लेकिन मुझ कुछ सामने हैं कुछ इतरु तो नहीं मैं स्पेसबार से पढ़े रहा हुआ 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 है इस तरह आपने प्रैक्टिस करनी है इस टूल को आपने अच्छे तरीके से इंडिस्टान कर लेना और यह पता क्य क्यों हो रहे है हलांकि यह अलग लग यह क्लिक और है क्यों कि यह आप्शन है अगर होती तो मैरा यह काम भी नहों ए जो तरह बी क्लिक करता हुआ उसकी लेर मोटबिट की रहा है चानगे मैं ने इसके साथ ना थोड़ा सा ensuring इस सबाइस से कितने हद तक प्रेक्टिस कर लेनी है कि आप इसमें कम्सोर्टेबल अपने आपको रिलैक्स कर लेना है जोम हो गया हैंड हो गया टूल मूफ टूल हो गया फिर ये आपको मैंने कुछ दिखाए हैं टूल्स यह साथ यह वाने और एक चीज़ और बतायी है कि शेप एपर फिल केसा अस्टोक टूकर साथ वेक्ट के haus drive लाइन स्टाइल यहां थे मैंने अब बता दिया वह बागल कु его option अब्हीं मैंनें से सब्सक्राइब करणर और का सकते का ठारиков की सब्सक्राइब क्लिक करके दिए यह आपने क्लिक कर दिया कंट्रोल टी करो ट्रांफॉर्मिशन टूल आपके आगे हैं यहां से अब आपको राउंड करने के लिए जनाब करना पड़ेगा प्रॉपर्टीज के साथ काम प्रॉपर्टीज यह मुझूद है यह प्रॉपर्टीज नदर आ रही है इस प्रॉपर्टीज को दरब मैं बाहिर लेता हूँ यह जी प्रॉपर्टीज यह आपको यहां से फिल भी सेट कर सकते हो स्टोक भी सेट कर सकते हो जोगे बाहिर से इदर से किया था यह काम आप इदर से भी कर सकते हो कर रहे हो आप इसका साइज सेट कर रहे हो ऐसे यह सारे काम जनाब आपको ट्रांस्फॉर्मेशन यह अवेलेबल है यहां से भी की जा सकती है टिक कर दो तरह इसको टिक करने के बाद यह देखो चेक कीजेगा क्या विर्थ बढ़ रही है हाइट भी बढ़ेगी कितनी दस कर दो क्या है यहां पर सेट होगी उदेखो बैक्राइंड ट्रांस्फॉर्म है कितना करना है है दो तीन जितना आप करोगे एंटर यह देखो कि क्या करना है फिल यह लो हो रहा है इसकि इस कि पर सकते ते श्यप्ट करके यहां से भी हो रही है प्रोपरिटी इस पैनल में यहां मौजूद थी ड्रेग आउट करके इस दिखाने के लिए वह लेक्या आप यहां तक कर सकते यह देखो हुआ है कि रोटेट आप इसको फिलिप भी कर सकते हो यहां से अभी मैं करूंगा को समय नहीं आएगी क्यों कि शेप एक जैसी है फिलिप करते वागो नजर नहीं आ रहा है मैं आपको फिलिप करना भी सिखाऊंगा भी अभी देखते हैं अच्छा जरा जो नीचे थोड़ा सा यह दे सब्सक्राप है यह राउंड होगे थोड़े से हैं यह देख रहा हूं यह देखो कि दिवारा देखो जीरो कर दूंद दिखा रहा हूं आपको कॉर्णर उस शेप का प्रॉपर्टीज के दूरू बड़ा स्मार्ट ली आप इसको मैनेज कर सकते हूं इस शेप का यह आपका पैनल था इधर गई यह भी पाइट इफ़ार्ट नोट रहोता है यह दो पैनल आप इसकी विट्स करो इसकी हाइट करो इसकी रोटेशनी वैलिव सेट करो अब मैं एक चीज़ आपको और करके दिखाता हूं निसाल के दौर पे अगर आपको कहूं इसमें क्या रोल प्ले करेंगा और वो फ्लिप क्या करता है यह करता है अग यह देखो यह क्या बहुत कर रहा है रोट्रिकल उसको क्या कर रहा है होडोंडल करूंगा कुछ समझ आएगी हमें यह फुर्जब्स का स्वेट्री है सेमशल एशेब है इसे काम करता हूं इसको रोटेटकर लेते हैं चाहिए यहां से कर लो है ऐसे हैं किया आप होगा को दिफरेंस नजराएका आपको आपने राना चाहिए न यह लो लो होरा है करना प्लेट करता है डाटनल यह करता है एक से पुरिजिट लेकर आपने आगे लेकर बन इससे पता है एक्स वैलू कितनी है 2.91 वाई की वैल्यू क्या है इसको क्या नीचे उपर करना है आपने यह देखो कि वो चला गया 23 पॉइंट पे नीचे ले आँ सू यह लो मुवमेंट यह लो इसको तरह मैं जूम आउट करके दिखाऊं यह देखो कहा जा रहा है वह ट्राइंगल कि दर चला गया यह ट्राइंगल था यह वाला ठीक है अब देखो इसको पॉजिशन आप यहां से भी कर सकते हो एक्स वैल्यू वाई वैल्यू थोड़ा सा मैं आगे क नीचे य का मतलब पॉजिव कर ओपर जाएगा नेगिटिव कर नीचे आएगा पोजिशन से करेंट वागे तोड़ी सी वैल्यू चेंज करता हो नीचे पास्टिव साइड है यह लोग पास्टिव साइड है यह लोग और करूं जो वैल्यू आप दोगे उसके मताबी मुव और इसको भी जीरो कर देता हूं एक्सन वाई की जीरो पॉजिशन का मतलब इसको भी कर देता हूं पर इसको भी जीरो के लिए आप का चला गया हो एक्स की वैल्यो यह जीरो दिख रही है यह वान यह टू और यह जीरो दिख रही है रूलर में वान टू यह वह पूजिशन है जो एक्स की वाई की आप देते हो कि वाई की वैल्यो में सैवन पर लेक्या आता हूं यह सैवन करने लगां कर देते हैं यह देखना दरा मोफ्मेंट हो रही है तोलडर के मताबिक एक्स की वैल्योग यह है वाई की वैल्यो यह है फ्लिप कर क्रों पनी déb Savoy चोटी-चोटी चीज़ें शिखा रहा हूं आपको फिल कर नहीं हो स्टोप देना हो यहां तर ध्लेर मजीद कुछ और भी चीज़ें हैं जिसमें आप अगर चाहो इसका कर सकते हो गया यह नहीं हो गया चेक करो कि लाइन का स्टाइल चेंज हुआ यह वैल्यूज आप चेंज कर दो यह लो कि इसकी वैल्यूज यहां पे एक सेकंड पिक्जल इसके बढ़ा दे तक नज़र आया में यह लो ते देख रहा है कि यह देखो यह देखो यह देखो यह देखो टॉट्स में लेकी जाना है इसकी ना पिक्जल वैल्यू बढ़ाकर देख लिया करो अगर आप ना ना नदर आए यहां से देखर गया और जिनाब आपने इस प्राइंगल का कॉर्णर राउंड करना है अचा आसान सा तरीका बताओ कॉर्णर राउंड करने का यह देखो यहां से भी कर सकते हैं लान प्लाइअ क्लिक करने और इसको ऐसी लेजया कि यह से भी कर सकते कॉर्णर राउंड है पीचियाना स्के उस्टेपने पीचिया है इस उद्रकर दो यह लूव कि इसको मुझ करके साइट पर कर देते हैं अब आपकी शेप अगर आपने इसकी कॉपी पेस्ट करना है भी कर सकते इसको एक और अचाए कॉपी पेस्ट अलग से कॉप्शन है मैं आपको इसको असान सा करेका बताओ एक चीज़ को डुप्लिकेट बनाने का लेयर सामने है अब कि ए इसको आप कंट्रोल जे करतों कंट्रोल जे यह गहार कियाएगा यह लेयर की कॉपी बन गई कंट्रोल जे यह देख रहे हैं यह यह भी है और यह दोनों वजूद हैं यह चेक के लिए कि दुबारा से देखो गंट्रोल जे एक और कॉपी बन गई चेक कीजेगा यहीं बन गई यह लो असा तरीका बनाओ गट्रोल जे नहीं आता आपको ड्रैक करके प्लस पे ड्रॉप करतो इससे भी कॉपी बन जाती है कि यह दूब आप चीज़ बनाई है ना आप डिजाइन में उसको रपीट करना चाहा हूं इससे भी आसांदरी का बताता हूं आप इसको क्लिक करो और ड्रैका ओट करतो है क्या बोला आपने जो एलिमेंट है ना क्लिक कर तो और के साट ड्रैका उट करतो और के साट ड्रैक आउट करतो और के साट ड्रैका आउट करतो जितनी मर्दी कॉपी बनाओ और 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 शॉटकट किये डुप्लिकेट करने के लिए लिए कि अब अब ही आपकी अच्छा अगर आप कहते हो ना सार इतनी चीज़े मुझे पढ़ा दिया आज क्या क्या चीज़ याद रखो कोई मस्ला नहीं किया मैंने 50 सवा करना है हर रोज इसको मैं रिबीट कर रहा हूंगा आज नहीं पिक किया कल कर लेना परसो कर लेना या आपने कर अब करने कहया कि प। प्रेक्टेस वग प्रेक्टिस है आपकी सब hunter ऑख जब कभी आपके पैनल कीर फॉ आज क्ली चुह चैब कभी कोई पैनल स्टाबैंक पोजेशन में आगे हैं क्यों तूलबॉक्स हीलिया पैनल घाबने आ गया कर दिये आपने एक ही काल किया करना है व तो आपने क्लिक करके जर्द सामने रख को और हो सके तो इसको ड्रैइग करके पाहे ले अएग मैने इस पैनल में काम करवाया दूसरा मैंने कलर्स में भी थोड़ा सा आपको बताया इन पैनल की भी आपको थोड़ी से समझ आ गई है फिलेंग में यूजओ उतने हैं जो भी फिर मैंने एग और प्रक्रेश्ट किया अभी बिल्कुल प्रापर्टेश कि यह जुए इसकी भी कहीं नहीं आपको समझ आई है थोड़ी सी कि ने अब मेरी वास आप अपॉली गौन जब आपने क्लिक किया हुआ है यह तेख यह तो ए इधर भी है इधर भी है जहां आप समयते हो यह कितनी होती है कितनी होती है क्या करना चाह रहे हो उसकी पिक्जर वैल्य विर्थ कर लो कलर यहां से ले लो विर्थ और हाइट यहां से देड़ो और इसको ड्रॉप करना शूब कर दो यह लोग बन जाएगा उसमें क्या मसला है समय आपने concert नदर आ इस ने हैं देकर दो बार सदेको आपने आप अना झालम हैं आप 600 आप इसको सपॉर्ड कर सकते ऐसे पांपर शेफ्ट कर दो चूटि-चूटि-चूटि चीजें इसको आप यहां से कंडौल करोगे और अगर आपको इसके डिस्टरंश चबवर कर दिया क ऐसे चोटी-चोटी आपने काम करने और आपने जो असल काम करना है आज की डेट में वो यह के यह जो टूल बॉक्स है यह वदा यह वदा इसको डबल कॉलम में लेके आया करो सबसे पहले ऐसे अगर ना देख रहा हो विन्डू मेनु में चले जो और कुछ नहीं करना आपने कोई खपने की दूरत नहीं है कि मैं यहां से डाउन करूं और इनको देखूं ऑन है कि नहीं है अगर आफ हैं भी मिसाल के तौरब अगर आफ हैं भी किसी ने कर दिये आपको जेह से निगल जाता है कि कैसे कुछ नहीं करना आपने इसकी टॉप मैन्यू आप्शन में जाने और इसको क्या कर दिया करो कि यह दूरूर कर दिया करो अगर आप डिस्टर्ब नदर आए इंवायर्मेंट देख रहे हैं उपर आप्शन भी तूल बोक्स भी आ गया और सिर्फ यहीं नहीं आया पैनल जो साइट पे पढ़े वे थे वो भी अपनी अपनी पोजिशन पे आ कुछ मैंने डिसक्स की हैं भी चीज़ें आपसे और साथ में टूल बॉक्स में क्या सीखाए जनाब मूफ यह टूल मूफ बड़ा इंपॉर्टन फिर यह शेप्स और इनकी रेलेमेंट प्रॉपरटीज उपर वारे हाफ आल्मोस मैंने पैनल आपको बता दिया हाफ रहता है हाफ बता दिया हाफ अभी आपका रहता है वह मैं शाले डिसक्स करूंगा आपके साथ और साथ में तूल दो और सिखाए हैं जनाब आज एक जोंग टूल और एक हैंड टूल अच्छा बाद अगास बाद स्टून्स के कहते हैं कि सारी टूल नजल नहीं आ रहे हैं इनमें से कोई चीज मिसिंग लग रही है यह यहां से आपको इसको चेक कर सकते हो यह एडिट होता है यह त्री टॉट से नजरा रहे हैं त्री टॉट सी हवाले बिल्कुँ एड़े क्लिक करो गे लेखने को फूर से लॉट करने और माउस को यह शुरू है आप ने कभी बी अगर आप समझो गस्ता उक चा इसको मैं यहां से एक्स्टा में डाल वह आप तो मेरा नजर ही नहीं आ रहां मूटूल है क्या यहां पर पूटूल तो है नहीं एड़िट यहां पर एक्स्ट्रा में और अगर वापस लगना चाहरे हो एक तरीका ही हो सकते है अड़िट टूलबार और यह सेंपल वेज रिसेट रिस्टू यह लो हर चीज अपनी जगह पे ड़न हो यह वापस आ गया तू है एड़िटर रिस्टोर फ्रॉं बटन और अगर आप इससे घ्राइब कर देते हैं तो टूलबार आपकी शॉट हो जाएगी रेक्टेंगल आपको बताया देना यह एक्टेंगल यह पूरा ग्रूप नदर आएगा आपको एकठा यह ग्रूप है यह वाला ग्रूप है या यहां के से रिस्टोट कर लिया तो बस आफ्यवजिंग इसबैंगत डिले को इन्शहलां यही सी कांटिम्यू करेंगे और हमारे साथ आ ऑनलाइन अंजुम है और लाएफ ठीक हैं तेकर यही से हम कांटिम्यू करेंगे यहां तक आप ठ्रीक्टिस करनी कर देगा तो तुरा आज का लेक्षर इंशाला आपको मिल जाएगा तो आप वहां से इसकी प्रैक्टिस कर लिजेगा किसी का मिस्ट भी वह तो ठीक है यहां तक आप हर सूरत में जो जो आप्शन जहां जहां कि जैसे जैसे आपको सिखाई है इसको सीख लेगा ताकि अगले दिन जब मैं काम आओ ठीक है इस तरह आप इस टूल को आप अंडर्स्ट्राइंड कर लो गर काम आएगा ने दिवाश्पिया थेक्यू